मेरे शोहर उनके कारोबार में तरक्की नहीं हो रही है कोई भी कारोबार शुरू करते हैं तो उसमें लुप्तान होता है एक तो ये मसला है और कोई मसला आपका? हाँ, मेरा बच्छा है छोटा, छे साल का है जी उसकी आख, नाख और गले में गुदुदाता है और ठीक ठीकता है और एनर्जी जी ठीक है, ठीक है आप ऐसा कीजिए, आप एक दवा तियार कीजिए और वो दवा, वो जो बच्छे करनाक का मसला है और आपका मसला है इन्शाल्ला आपको उस दवा से बहुत फाइदा होगा सौफ पचास कराम, बड़ी इलाची पचास कराम, धनिया पचास कराम सुन लिया सौफ पचास कराम, धनिया खुश्क पचास कराम, बड़ी इलाची पचास कराम और सफय जीरा पचास कराम यह आप बारीक पीस लीजिए एक चम्मच सुबा तो पैर शाम और बच्चा आधा चम्मच या चुछाई चम्मच सुबा तो पैर शाम चांद दिन चांद हफते इस्तेमाल कीजिए और दूसरी चीज यह है आपने हर नमाज के बाद एक तस्वी पढ़नी है या जामेयो या मुईदो मीम आइन और ये दाल या जामेयो या मुईदो एक तस्वी सारा दिन पढ़नी है उठते बैठते साथ सोते जागते जो पढ़ना है वो पढ़ना है यानि ये एक तस्वीर पढ़नी है अवला के दुरूश रीफ के साथ हर नमाज के बार और सारा दिन जो पढ़ना है वो या रब मुसा या रब कलीम बिस्मिल्लाहिर रह्मान ररहीम ये खुला पढ़ना है और बहुत सैक्रों हजारों बहुत खुला पढ़ना है इन्शालला आपके मसाइल हल मुश्किलें दूर होंगे